है नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने YouTube channel the big bull 420 पर। दोस्तों, जैसा कि आपको पता है, हम अपने चैनल पर daily market analysis video upload करते हैं, जिसमें हम बात करते हैं Nifty, banknifty कुछ स्टॉक्स के बारे में कि कल हमें Market में किन अच्छे लेवल्स पर अच्छा मूवमेंट देखने को मिल सकता है। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन हिट कर दीजिएगा। डेली हम Market में लाइव आते हैं एक बजे से, सॉरी मॉर्निंग में नौ बजे से तीन बजे तक आपके साथ Market में रहते हैं मंडे टू फ्राइडे। सो यार चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन हिट करना कहीं ना कहीं बनता है। आगे बढ़ते हैं वीडियो में, banknifty को सबसे पहले देख लेते हैं। banknifty की अगर हम बात करें, लगभग banknifty अपने टॉप पर चल रहा है। डे टाइम फ्रेम पर मैं थोड़ा सा banknifty को समझने का ट्राई कर रहा हूँ। सो अगर हम बात करें like banknifty all time top था अपना forty one thousand eight hundred and forty around का जो है एक ऑल टाइम टॉप था। लेकिन Market अगर बात करूँ हाईएस्ट क्लोजिंग कब कब हुआ है, समथिंग कैंडल का क्लोजिंग या कैंडल का ओपनिंग, ओके सो समथिंग अगर बात करूं तो एक और लेवल में निकाला है। देखो समझिएगा, एक पर्टिकुलर टाइम में, एक पर्टिकुलर डे में जो है अपना जो Market है एग्जैक्टली देखिएगा ये जो दिख रहा है ना, 41,840 तक हाई गया, लेकिन उसी दिन वापस नीचे भी आ गया। और एट द एंड कैंडल को क्लोजिंग कहाँ देनी पड़ी थी अपनी, अराउंड इकतालीस हजार, सॉरी हाँ कैंडल को जो है क्लोजिंग देनी पड़ी। एग्जैक्टली इस कैंडल को देख लेते हैं एक सेकंड, हाँ ठीक है ना। सो Market क्या हुआ कि अपर साइड में टिका नहीं और एग्जैक्टली Market काफी अच्छा नीचे आ गया। और अगर ये कैंडल समथिंग यहाँ क्लोजिंग हुई थी अपनी यहाँ एग्जैक्टली, ठीक है। सो देखिएगा आप Market कितना प्रेशराइज्ड रहा होगा और कितना सेलर्स का दबाव रहा होगा उस Market में, उस पर्टिकुलर डे में। तो अगर मैं बात करूं आपके लिए कि कैंडल क्लोजिंग कहाँ हुआ है Market का सबसे ज़्यादा अच्छे खासे टॉप की बात करूं तो कैंडल का क्लोजिंग कहाँ हुआ, एक सेकंड ना, हाँ जी। तो देखिए एक तो ये क्लोजिंग है, लाइक समथिंग क्लोजिंग नहीं, ये मान लो हाई है, ठीक है, एक हाई तो ये है, कैंडल क्लोजिंग अगर यहाँ है तो Market टच कहाँ करा है जहां से मतलब बॉडी बनना चालू हुई है, तो एक तो ये बॉडी बन रही है और एक ये बॉडी बन रही है, दो टच कहाँ दिख रहे हैं, इकतालीस हजार पाँच सौ चालीस, forty one thousand five hundred and forty around का एक काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग लेवल था जहां से Market ओपन होता है सेलिंग। लगभग Market यहीं से ओपन होता है, आई थिंक इतना ऊपर जाता है लेकिन ऊपर सस्टेन नहीं होता है सेलिंग। तो कहीं ना कहीं ये लेवल हमारे लिए काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, सेलिंग सेलिंग और सेलिंग। सो अभी हाल फिलहाल Market ने काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग, हमें इसे बोल सकता हूँ, एक बेरिश कैंडल दे दी है Market में हमें काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बेरिश कैंडल या बेरिश मोमेंटम। अब अगर देखो Market को ऊपर जाना है तो जब तक Market इस स्विंग को नहीं तोड़ेगा, मतलब इकतालीस हज़ार पाँच सौ चालीस का लेवल है, इसे ब्रेक नहीं करेगा जब तक के लिए मैं Market में बुलिश नहीं हो पाऊंगा। मतलब ये ट्रेंड कंटिन्यू कब होगा, जब Market इस स्विंग को तोड़ेगा। और अगला टारगेट डायरेक्टली रखेंगे इकतालीस हज़ार आठ सौ चालीस समथिंग का, ठीक है, ये वाला।
एटलीस्ट 300 पॉइंट्स का हमारा ये टारगेट रहेगा। देन मार्केट में अपन कह पाएंगे कि market all high, all time high पे चल रहा है। ओके, सो हाल फिलहाल तो यही मार्केट ने एक बहुत स्ट्रॉन्ग बेरिश कैंडल दी और अच्छा मोमेंटम भरा दिन था यार ये वाला। अ, <clears throat> सो आगे बढ़ते हैं, आगे इसी को थोड़ा सा समझने का ट्राई करेंगे पंद्रह मिनट टाइम फ्रेम पर। ओके, अ, पंद्रह मिनट टाइम फ्रेम से पहले वन आवर टाइम फ्रेम पर मैं आपको कुछ बताना चाहूँगा कि मार्केट में चल क्या रहा है। थोड़ा सा अगर मार्केट को समझने में आपका इंटरेस्ट रहेगा तो आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहेगा। एक पैरेलल चैनल अगर मैं वन आवर टाइम फ्रेम पर लगा दूं और इस प्रकार से ड्रॉ कर दूं, ठीक है, वाह फंटास्टिक। ओके, समझ में आ रहा है? वन आवर टाइम फ्रेम पर ये चैनल आई होप आपको समझ में आ रहा होगा। अगर ये समझ में आ रहा है तो ये काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल कहीं ना कहीं आपके लिए साबित हो सकेगा। अ, देखिएगा कितना सपोर्ट है, वन टाइम सपोर्ट मार्केट ऊपर नीचे फिर ऊपर ऊपर नीचे, कहीं ना कहीं एक गैप अप ओपन हुआ तो इस रजिस्टर लेके मार्केट नीचे, यहाँ बीच में भी एक लाइन चलता है आपको पता है। तो मार्केट क्या कर रहा है, प्राइस एक्शन बना के नीचे, देन यहाँ से ऊपर ऊपर नीचे। अब देखते हैं यहाँ से ऊपर निकलता है, यहाँ इसके पास दो चॉइसेस रहेगी क्योंकि ये ट्रेंड लाइन है यहाँ पे एक, तो यहाँ इसके पास या तो एक सपोर्ट लेके ऊपर जाएगा या कहीं ना कहीं मार्केट डाउन साइड में इस बेस का सपोर्ट लेगा। ओवरऑल चल तो ऐसा रहा है कि डीप ऑन बाय, ठीक है, मतलब आ कितना रहा है नीचे कितना आ रहा है, थोड़ा सा समझिएगा। देखिए चैनल कहते हैं इसे, नीचे से कितना ऊपर गया डायरेक्टली यहाँ गया, ठीक है। अब ये यहाँ से यहाँ पे तो बहुत जल्दी आ गया, लेकिन वापस यहाँ से कितना रेंज बनाया इसने, यहाँ गया, देन वापस यहाँ से नीचे आ रहा है। एग्जैक्टली देखना रहेगा कि यहाँ से वापस यहाँ आता है, समझिएगा यहाँ आता है या इस पर्टिकुलर रेंज से सपोर्ट लेके यहीं से ऊपर वो निकल रहा है। सो ये एक, अ, काफ़ी अच्छा पैरेलल चैनल मेरे को देखने को मिला है, लाइक ये भी मैंने आपको बताया। अब पंद्रह मिनट टाइम फ्रेम पर अपन कल के लिए कुछ लेवल्स पे बात कर लेते हैं। कल एक्सपायरी है तो ये टोटली एनालिसिस आपका एक्सपायरी के लिए हो रहा है। अ, यहाँ मैं काफ़ी अच्छा लेवल पहले सबसे पहले ड्रॉ करना चाहूँगा। भैया लेवल नोट डाउन कीजिएगा आप, अच्छा खासा लेवल बन रहा है। एक जोन बनाना चाहता हूँ मैं वैसे तो अराउंड जो है इकतालीस हज़ार दस से इकतालीस हज़ार दस से बात करें तो कहीं ना कहीं इकतालीस हज़ार पचास तक का एक काफ़ी अच्छा स्ट्रॉन्ग जोन दिख रहा है चालीस पॉइंट के अंदर का, क्योंकि प्रीवियस डे का कहीं ना कहीं काफ़ी अच्छा रजिस्टर रहा था, मार्केट ने यहाँ से रिवर्सल दिया था। तो अगर और साथ ही साथ जो लास्ट अपना एग्जैक्टली, हाँ लास्ट अपना जो दिवाली के बाद का सेकंड दिन था ट्यूसडे, उसके दिन का मार्केट का कहीं ना कहीं लो पॉइंट या क्लोजिंग पॉइंट यही था। और साथ ही साथ अब ये यहाँ काफ़ी ज़्यादा मैटर करेगा कि मार्केट यहाँ से बाउंस लेता है या इसे ब्रेकडाउन करके ट्रेंड लाइन के नीचे आता है। अ, एक चीज़ और, अगर मार्केट क्या करता है भैया सुनिएगा, थोड़ा सा समझिएगा, यहीं कहीं एक छोटा बड़ा गैप अप रहता है इस स्विंग के नीचे और यहीं कंसोलिडेशन करके फिर क्या करता है इकतालीस हज़ार दस का समथिंग, ठीक है, राउंड लेवल आ रहा है, आई एग्री, लेकिन कहीं ना कहीं अगर ब्रेकडाउन देगा तो मार्केट में स्ट्रेंथ रहेगा कि वो इस ट्रेंड लाइन तक तो एटलीस्ट जा पाए या फिर इस पर्टिकुलर लेवल, मतलब ट्रेंड लाइन का कहीं ना कहीं आपको सपोर्ट देखने को मिलेगा मार्केट में, रिस्पेक्टिव ट्रेंड लाइन आपके लिए होने वाली है।
अब थोड़ा अगर मार्केट बहुत ज़्यादा गैप अप हो जाता है तो फिर क्या कर सकता है? देखो, अगर मार्केट बहुत ज़्यादा स्ट्रेंथ ही मार्केट हो जाता है, जैसे अभी मान लो इकतालीस हज़ार पैंतालीस समथिंग का क्लोजिंग है, forty one thousand forty five around का क्लोजिंग है banknifty का। सो कहीं ना कहीं यहाँ से एक 300 पॉइंट्स का गैप अप मिलता है। कितने 300 पॉइंट्स का मान लो गैप अप मिलता है तो ज़्यादा से ज़्यादा क्या हो जाएगा, इकतालीस हज़ार तीन सौ पैंतालीस समथिंग का, ठीक है। कहाँ पहुँच जाएगा मार्केट? यहीं इस इस रेंज के नीचे ही रहेगा, इस पर्टिकुलर इकतालीस हज़ार चार सौ के अंदर, ठीक है, जो कि एक काफ़ी अच्छा स्ट्रॉन्ग स्विंग है। अगर मार्केट क्या करता है, देखो स्विंग वाइज बात करूंगा, वैसे तो इंपॉर्टेंट लेवल आप नोट डाउन करके रखिएगा, इकतालीस हज़ार पाँच सौ सैंतीस आपके लिए इंपॉर्टेंट है, लेकिन अगर आपको थोड़ा अग्रेसिवली मार्केट में काम करना है तो कहीं ना कहीं इकतालीस हज़ार चार सौ का लेवल आपके लिए बहुत स्ट्रॉन्ग होने वाला है। एक मार्केट गैप अप भी देता है, गैप अप भी देता है तो इकतालीस हज़ार चार सौ, forty one thousand four hundred से भी कहीं ना कहीं आपको रिजेक्शन होता हुआ मिल सकता है। मैं तो आपको इतना सजेस्ट कर रहा हूँ कि अगर मार्केट क्या कहता है, यहाँ से एक रिवर्सल का संकेत देता है छोटा सा, जैसे यहाँ हुआ था या यहाँ देखो ये तो एक बहुत बड़ा गैप देन यहाँ हुआ था, ठीक है। तो कहीं ना कहीं एक छोटा कैंडलस्टिक पैटर्न बना के रिवर्सल देता है छोटे स्टॉप लॉस के साथ, तो एक छोटा सा ट्रेड अपन रिवर्सल का कर सकते हैं और हो सकता है वो ट्रेड हमें बहुत बड़े टारगेट्स देते हैं। अगर ऐसा होता है मार्केट में तो गैप डाउन का मुश्किल है थोड़ा, लेकिन देखते हैं मार्केट क्या करता है। एक फ्लैट ओपन भी होता है तो कहीं ना कहीं कंसोलिडेशन होकर ब्रेकडाउन होता है यहाँ तक के लिए। अब मार्केट में बाइंग कब करेंगे भैया? बाइंग मैं तो करूंगा इकतालीस हज़ार चार सौ के ऊपर मार्केट जाए, रुक जाए तो देन मैं बाइंग करूंगा। ये अपर साइड में ट्रेंड लाइन है, यहाँ तक के लिए मैं कहीं ना कहीं मार्केट में रुकने में इंटरेस्ट रहूंगा, ठीक है। banknifty के बाद जो है अपन अगली एनालिसिस करेंगे Nifty फिफ्टी की। Nifty फिफ्टी की बात कर लेते। सो गाइस देखिए Nifty फिफ्टी में चलते हैं डायरेक्टली। ये रहा Nifty फिफ्टी, ओके। इसके सारे लेवल्स आपके लिए हटा देता हूँ। इसको भी थोड़ा सा डे टाइम फ्रेम पर समझते हैं क्या चल रहा है Nifty फिफ्टी, ठीक है। Nifty भी काफ़ी अच्छा गिरा था, <coughs> मतलब ओवरऑल ओवर मार्केट सुपर कर रहा है हाल फिलहाल में, मतलब थोड़ा ट्रेंडी मार्केट है। ट्रेंडी बोले तो लाइक वन साइडेड, अभी रुका हुआ मार्केट नहीं चल रहा, हालांकि ट्रेपी मार्केट काफ़ी चल रहा है, ये चीज़ मैं आपको बताता हूँ। बता क्या रहा है, कर क्या रहा है, ये अगर जो एक इंट्राडे ट्रेडर है वो चीज़, वो बंदा बिल्कुल ये चीज़ को समझ रहा होगा, ठीक है। सो देखिए सबसे पहले तो ये Nifty फिफ्टी की बात कर लूँ तो एक सत्रह हज़ार आठ सौ साठ का यहाँ लेवल दिख रहा है, स्ट्रॉन्ग लेवल है सत्रह हज़ार आठ सौ साठ का। अगर डे टाइम फ्रेम पर जो फ्यूचर्स करते हैं, लाइक मैं तो स्पॉट कर रहा हूँ, स्पॉट बता रहा हूँ आपको, तो सत्रह हज़ार आठ सौ साठ लाइक स्ट्रॉन्ग सुपर सपोर्ट है। यहाँ रजिस्ट सॉरी है ना, यहाँ पिछले टाइम में देखेंगे एक रिवर्सल बना था, इस प्रकार से मार्केट सुपर गया था, कहीं ना कहीं मार्केट इसी जोन के आसपास से आया, देन एक बहुत अच्छा बेरिश कैंडल बनाया। लाइक देख लेते हैं कितना ज़्यादा जो है ये कैंडल स्ट्रॉन्ग है, क्या है स्ट्रेंथ है या कितना ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, क्या ये मार्केट को यहाँ से नीचे ला सकता है, ये चीज़ अपने लिए इंटरेस्टिंग होने वाली है। आ, इसी को तो थोड़ा सा पंद्रह like one hour time frame पर इसको भी समझते हैं क्या आपको कुछ मिल रहा है अच्छा सा। वाह सुपर्ब। देखो अगर यहाँ भी एक मैं ट्रेंड लाइन की पैरेलल चैनल का बात कर लूँ तो कहीं ना कहीं आपको मार्केट सुपर्बली समझ में आ रहा होगा यार। जो ट्रेंड समझता है ना वो पर्सन बिल्कुल ये सारी चीज़ें समझ पाएगा। ओके ओके सो देखिएगा चल क्या रहा है मार्केट में, कहीं ना कहीं एक बाइंग सेलिंग बाइंग। अब एक रुकिए, इसमें एक पैरेलल चैनल जो होता है ना, इसमें एक सेंट्रल लाइन चलता है, वो भी काफ़ी ज़्यादा आपको सपोर्ट प्रोवाइड करता है, मिडल, ओके ठीक है, चलो देखते हैं। देखिएगा बाइंग सेलिंग, ये देखो ये लेवल तोड़ा, स्ट्रॉन्ग तोड़ा, कहीं ना कहीं ऊपर जा रहा था, ये जो मिडल लाइन चल रही है इसका कहीं ना कहीं रजिस्टर लिया, लेकिन गया ऊपर। तो यहां से यहां तक की बाइंग सेलिंग बाइंग, सपोर्ट कहां ले रहा है देखो, सपोर्ट कहां ले रहा है देखो, ठीक है, ऊपर जाने के लिए रुक रहा है, कहां के लिए, ये लाइन कहीं ना कहीं एक रजिस्टर सपोर्ट कर रहा है, इसको ब्रेकडाउन किया इस लाइन को, देने एक बड़ा कैंडल, इस, इस लाइन के ऊपर रुकने का प्रयास है, एक दो तीन कैंडल, देन ब्रेकडाउन नीचे, कहां नीचे कहां तक, सपोर्ट पे। सो, अगर Nifty फिफ्टी सपोर्ट पे है और यहाँ से गैप अप मिलके वो गैप फिलिंग करके अगर मार्केट ऊपर जाता है तो कहीं ना कहीं Nifty फिफ्टी हमें बहुत बड़ा मूवमेंट दे सकता है अकॉर्डिंग टू दिस चैनल, क्योंकि एकदम बॉटम पे खड़ा है और जितनी बार पहले भी मार्केट इस बॉटम पे आया है, अगर हम बात कर लें, ये देखिएगा super buying super buying super buying और कहीं ना कहीं वापस यही है। तो मैं भी हमें कहीं ना कहीं एक छोटी सी अच्छी खासी बाइंग देखने की संभावना हो सकती है मार्केट में। लेकिन देखते हैं वहीं अगर मार्केट क्या कर दे भैया, समझना ये कुछ ये चीज़ भी समझने वाली है ना कि वहीं अगर मार्केट क्या कर दे, एटलीस्ट अपना ये लेवल तोड़ दे, ठीक है, इससे तो काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग लेवल है सत्रह हज़ार छः सौ का, ठीक है, सेवनटीन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड का लेवल है। अगर मार्केट क्या करता है Nifty का, इसे तोड़ देता है, अभी चल रहा है सत्रह हज़ार छः सौ बयालीस पे चल रहा है, तो सत्रह हज़ार छः सौ तोड़ना कोई बड़ी बात है नहीं, ठीक है। अगर इसे ब्रेक डाउन कर देता है, ये लीजिए आपके लिए पूरा सेटअप तैयार है यहाँ पे। सत्रह हज़ार छः सौ का लेवल अगर मार्केट तोड़ देता है, क्योंकि पहला सब रजिस्टर था जहाँ से मार्केट पूरा ट्रेंड रिवर्स किया था, हाल फिलहाल का भी कुछ समय पहले का सपोर्ट था, ब्रेकडाउन किया था, सपोर्ट था, अच्छा खासा रेजिस्टेंस रहा, लाइक सपोर्ट रहा और ब्रेकडाउन होने के बाद सुपर गया। तो कहीं ना कहीं सत्रह हज़ार छः सौ हमारे लिए एक स्ट्रॉन्ग लेवल निकल के आ रहा है Nifty फिफ्टी में। अगर मार्केट सत्रह हज़ार छः सौ को ब्रेकडाउन कर देता है सेवनटीन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड का, तो हम मार्केट में सेलिंग में बन पाएंगे। वहीं अगर मार्केट क्या करता है भैया, सीधा सा फंडा है, आपको समझा रहा हूँ, सत्रह हज़ार सात सौ पंद्रह का लेवल नोट डाउन कर लीजिएगा, आपके लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण होने वाला है। Nifty फिफ्टी सत्रह हज़ार सात सौ पंद्रह का लेवल अगर ब्रेकआउट कर दे रहा है, सत्रह हज़ार सात सौ पंद्रह का लेवल अगर ब्रेकआउट कर दे रहा है, तो Nifty फिफ्टी में काफ़ी अच्छी तेज़ी भरी बाइंग हो सकती है। वो लेवल कहाँ तक के लिए हो पाएगा, अगर मार्केट क्या करता है स्लो स्टडी भी चढ़ता है एग्जैक्टली, अरे ठीक है, मार्केट क्या करता है, यहाँ से स्लो स्टडी पे चढ़ता है, तो कहीं ना कहीं ये ट्रेंड लाइन का रेजिस्टेंस या 17,860 तक के टारगेट्स, जो कि एक ट्रेंड लाइन और यहाँ से यहाँ से यहाँ से इस प्रकार एक रजिस्टर बन सकता है हमारे लिए। ये कहीं ना कहीं हमारे लिए एट द एंड में रेजिस्टेंस बनेगा। हैमर यहाँ पड़ा है, तब तक के लिए अगर मार्केट एक बाउंस लेता है तो सत्रह हज़ार सात सौ साठ, पंद्रह एग्जैक्टली है ना, 17,750 से 17,860 तक के टारगेट्स हमारे लिए बने हैं। अगर मार्केट इस प्रकार जाता है, कहीं ना कहीं सेलिंग अच्छा आया था, सुपर ये स्विंग्स बना के मार्केट आया था, सो इंटरेस्टिंग होने वाला है मार्केट ऑल ओवर अपना। ओके, एक्सपायरी है, ध्यान से ट्रेड करिएगा, वोलेटाइल मार्केट देखने को मिल सकता है। आई होप गाइस आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा है प्लीज़ आपका एक प्यारा सा हमारे लिए कमेंट, ये वीडियो पे लाइक, वो चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और यार हमारे साथ आप जुड़िए, डेली हम लाइव आते हैं आपके लिए, लाइव में जुड़ते हैं, आपको हमारे साथ जुड़ के काफ़ी ज़्यादा मज़ा आएगा। बाय बाय, टेक केयर, ध्यान रखिएगा, मस्त रहिएगा, सीखते रहिएगा, तंदुरुस्त रहिएगा। मिलते हैं दोस्तों कल मॉर्निंग लाइव में, तब तक के लिए एनर्जेटिक रहिएगा, मज़ा आएगा।